तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में। और जैसा कि आप लोग सामने देख पा रहे होंगे, आज हम लोग जानने वाले हैं Coordinates हैक के बारे में। Coordinates क्या होते हैं, सबसे पहले मैं आप लोग को ये बता देना चाहता हूँ। फिर उनको hacking हम लोग कैसे करेंगे, गेम में कैसे हैक करेंगे, वो मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल आज दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपने सुना होगा बचपन में लोग कहते थे कि कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग करने के लिए मैथ्स ज़रूरी है, कंप्यूटर अगर आप लोगों को आगे कंप्यूटर फील्ड में जाना है तो मैथ्स ज़रूरी है। तो बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। और आज हम लोग इस जगह पे पहुंच चुके हैं कि हमें थोड़ा बहुत हर जगह पे मैथ का फंक्शन देखने को मिल ही जाता है। जैसे कि Cheat Engine सारा कोड वहाँ बाइनरी पे काम कर रहा है और भी हेक्साडेसिमल वैल्यूज़ चल रही हैं, और यहाँ पे हमारा ये Coordinates वाला सेक्शन। तो यहाँ पे आप लोग Coordinates देख सकते हैं। अब Coordinates किस पे काम करते हैं? स्पेस। थ्री डी स्पेस अगर है तो तीन Coordinates मिलेंगे, टू डी स्पेस है या फिर टू डी प्लेन है तो टू Coordinates मिलेंगे, ठीक है। आ, जो Coordinates टू डी प्लेन के ऊपर होते हैं उनमें एक एक्स एक्सिस होता है, एक वाई एक्सिस होता है। अभी मैं बाकायदा एग्जाम्पल भी दिखाऊंगा, पहले मैं थोड़ी सी थ्योरी आपको दिखा रहा हूँ, अभी मैं एग्जाम्पल दिखाऊंगा तब आपको अच्छे से समझ में आएगा कि Coordinates की मैं कहाँ बात कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे है मेरे पास एक थ्री डी स्पेस का एग्जाम्पल। एक्स एक्सिस ये रही हमारी, वाई एक्सिस हमारी ये रही, और एक जेड एक्सिस होती है। तो ये है, जो भी आप लोग नए गेम्स खेलते हो थ्री डी वाले, जिसमें आपको पूरा आदमी दिखता है और इधर उधर दौड़ रहा है, वो आदमी पूरे चारों तरफ घूम रहा है और ऊपर हवा में भी उड़ रहा है, लाइक जी टी ए फाइव खेल रहे हैं, तो उन सब गेम्स में हम लोगों को ये तीनों Coordinates देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये रहा हमारा टू डी कोऑर्डिनेट, ये रहा हमारा थ्री डी Coordinates. आइए हम लोग अब ये गेम में इम्प्लीमेंट करते हैं और अपने Coordinates का पता लगाते हैं। तो बेसिकली मैं हमेशा Cheat Engine नीचे से खोलता हूँ, पर आज मैं यहाँ से खोल रहा हूँ और जो गेम लूँगा वो गेम हम लोगों ने पिछली वीडियो में कवर कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ नई चीज़ देखने को मिल जाएगी। ये है स्क्रिप्ट। अगर आपको ये नहीं पता स्क्रिप्ट हमने कैसे बनाई तो आप लोग पिछली वीडियो जाके देख सकते हैं आई बटन के ऊपर, जहाँ पे मैंने थर्ड गेम को हैक करना बताया था, या फिर हमारा थर्ड टेस्ट था वो Cheat Engine का, Cheat Engine tutorial game का ये थर्ड वाला पोर्शन। तो वहाँ मैंने बताया था ए ओ बी इंजेक्शन या फिर A O B arrow array of bytes, sorry array of bytes की मदद से हम लोग कैसे बना सकते हैं। और अभी ये बिल्कुल बेसिक लेवल का है, तो अभी इसमें हम लोगों ने सिर्फ अपना थोड़ा सा माइंड यूज़ करके बनाया है, बाकी आगे डिटेल में वीडियो आएगी ही आएगी, उसके लिए मतलब कोई भी चिंता करने की बात नहीं है, ठीक है। तो पहले हम लोग जान लेते हैं यहाँ पे Coordinates कहाँ हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं अपने इसको एक्टिव कर दे रहा हूँ। ये एक्टिव क्यों कर रहा हूँ अगर आपको नहीं पता तो मैं बता रहा हूँ। हम लोगों में प्रॉब्लम क्या थी, हम लोगों ने बहुत मुश्किल से इसका यहाँ पे कोलिजन एड्रेस फाइंड किया था। कोलिजन मतलब फिर बता रहा हूँ, टक्कर। जब हम लोग इससे लड़ते थे तो हम लोग मर जाते थे, लेकिन हम लोगों ने जब इसको फाइंड कर लिया तो यहाँ से मैं जब भी इसको एक्टिव करूँगा, ओके अभी एक्टिव नहीं हो रहा, यही गलती कल भी कर रहा था मैं, और यहाँ पे जाके मुझे इसको अटैच करना था, मैं भूल रहा था बार बार, यस। और यहाँ पे जब मैं इसको अब एक्टिव कर दूंगा तो अब हम लोगों का क्या होगा, यहाँ पे देख सकते हैं कोलिजन एड्रेस एकदम गायब हो गया और ये हमारे आर पार जाने की क्षमता में है, ठीक। ये सब तो चलिए कल की वीडियो की बात है, पुरानी है, अगर जिसने नहीं देखा वो लोग देख ही लेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे हमारा ये जो प्लेन है पूरा, ये है हमारी एक्स एक्सिस और ये जो हमारा प्लेन है, ये जो पूरा ऊपर से नीचे तक का है, ये हमारा वाई एक्सिस है। ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपको दिखेगा, ये हमारा यहाँ पे मैंने इसको जानबूझ के रखा है ताकि आप लोग समझ सकें, यहाँ पे अच्छे से समझ सकें। यहाँ पे देखिए, ये है हमारा एक्स प्लेन, ये हमारी एक्स एक्सिस है पूरी पूरी ज़मीन, और ये हमारा ये जो ऊपर जा रहा है, ये हमारा वाई एक्सिस है। ये चीज़ आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। ये बिल्कुल मतलब बेसिक मैं बता रहा हूँ, जिसको जरा सा भी नहीं पता ताकि वो भी समझ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो इसको अब हम लोग नीचे कर ले रहे हैं। और एक ख़ास चीज़ और मैं बता दे रहा हूँ कि जो मतलब एंटी चीट्स होते हैं गेम्स में, वो कैसे फाइंड करते हैं कि आपने चीटिंग की है या नहीं, वो चीज़ का एक खुला एग्जांपल मैं दिखाता हूँ आपको आज इसी में। ये देखिए, यहाँ पे स्टेप थ्री के ऊपर क्या लिखा आ रहा है, इंटेग्रिटी चेक एरर। ये क्या हो रहा था, जब हम लोगों ने पिछली वीडियो में देखा था कंपैरिजन वाले फंक्शन को हटा दिया था, तभी हम लोग यहाँ पे इसको बाईपास कर पाए थे और हम लोग इसके आर पार जा सकते हैं, ठीक है। तो जब भी मैं अपने इस क्या कहते हैं स्क्रिप्ट को ऑन करता हूँ यहाँ से, तब यहाँ पे इंटीग्रिटी चेक एरर आ जाता है और जैसे ही मैं स्क्रिप्ट को ऑफ करूँगा इंटीग्रिटी चेक एरर गायब और हमारा गेम पहले की तरह चलने लगेगा। लाइक अगर मैं लड़ूंगा तो मैं यहाँ से मर जाऊँगा, ठीक है। तो जैसे ही मैं अपने यहाँ चीट को ऑन करता हूँ तो इंटीग्रिटी चेक ऑन हो जाता है। यही चीज़ यहाँ पे बहुत छोटे तौर पे हो रही है, जो ऑनलाइन गेम्स होते हैं उनमें बहुत बड़े तौर पे होती है, तभी आप लोगों का चीट जब पकड़ा जाता है तो वो लोग तुरंत बैन करते हैं आपको, ठीक है। तो I hope कि छोटा सा एग्जाम्पल आपको ये समझ में आया होगा ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर। वैसे ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर हम लोग अभी ज़्यादा बात नहीं करेंगे, अभी एक्स एंड वाई एक्सिस के हम बात करते हैं, ठीक। तो जैसे कि आप लोग जानते हो, किसी भी वैल्यू को हम लोग जब इसमें ढूंढते हैं तो हम लोग उसको ऑब्जर्व करते हैं कि क्या वो बढ़ रही है क्या घट रही है। तो उसी टाइप से हम लोग अपनी एक्स और वाई एक्सिस को भी ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एक्स और वाई एक्सिस दोनों ही हमारी फ्लोट वैल्यू में होती हैं, फ्लोटिंग पॉइंट में ही हमारे Coordinates होते हैं। अगर 100 गेम आप खेलोगे, 100 में से 80 गेम आपको फ्लोट पॉइंट में Coordinates देंगे। कुछ गेम हो सकते हैं जो आपको डबल में दे दें या फिर आपको बाकी किसी बाइट्स में दे दें, बट बाकी बाइट्स में मैंने अभी तक नहीं देखा है। हो सकता है कुछ गेम्स हों जो देते हों, ठीक। मैं फिलहाल फ्लोट ले रहा हूँ। फ्लोट लेने के लिए अब हमें इसकी जो कोऑर्डिनेट है वो वैल्यू कैसे पता चलेगी, आप लोग जानते हैं जब हमारे पास कोई भी वैल्यू नहीं होती है, हमें पता करना होता है किसी के बारे में, तो हम लोग हमेशा अननोन इनिशियल वैल्यू के ऊपर अपना मन बनाते हैं जाने के लिए, क्योंकि ये क्या करता है पूरे गेम में हर एक वैल्यू के ऊपर नज़र गड़ाए रहता है और जैसे हम लोग उस वैल्यू को जरा सा भी बदलते हैं फिर हम लोग अपने कमांड देके उसके ऊपर इंडिकेट कर सकते हैं। तो अननोन इनिशियल वैल्यू मैंने यहाँ से किया, बहुत सारे रिजल्ट आ गए हैं, इस पूरे गेम के ऊपर इसने अपनी नज़र बना ली है। अब अगर हमारा इस साइड जाता है तो हमारा क्या हो रहा है, हमारी वैल्यू प्लस हो रही है। अगर इस साइड हम जाते हैं तो हमारी वैल्यू माइनस हो रही है, ठीक, ऐसा समझ सकते हैं आप लोग।
इसमें अगर आपको मैं दिखा दूं तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे कि अगर हम लोग एक्स एक्सिस के इस पार में हम लोग जा रहे हैं, इस पार में जा रहे हैं, तो हमारी वैल्यू यहाँ पे प्लस दिखा रही है, और एक्स एक्सिस के हम लोग इस पार में जा रहे हैं तो हमारी वैल्यू यहाँ से माइनस दिखा रही है, ठीक है। ये चीज़, ये डायग्राम आप लोग अपने जहन में उतार लीजिए बिल्कुल अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है, बहुत आसान सा है। आ, तो हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ से बढ़ गए हम लोग आगे, और हम लोग यहाँ से करेंगे इंक्रीज वैल्यू। जहाँ पे हम लोग पहले खड़े थे वहीं पे हमने अननोन इनिशियल किया था, फिर हम लोग अब आगे बढ़ गए तो हमारी वैल्यू को जो भी होगी वो इंक्रीज हो चुकी होगी। तो हम लोग यहाँ से इंक्रीज, हम लोग और आगे बढ़ जाते हैं तो हम लोग और कर देंगे नेक्स्ट स्कैन, फिर और आगे बढ़ गया मैं तो और कर दूंगा नेक्स्ट स्कैन। अब वापस से मैं डिक्रीज लगा ले रहा हूँ क्योंकि मुझे पीछे जाने का मन हो रहा है, तो मैं यहाँ से पीछे जा रहा हूँ, यहाँ से डिक्रीज कर दे रहा हूँ, फिर मैं और पीछे जाता हूँ, फिर मैं डिक्रीज कर देता हूँ, फिर मैं और पीछे जाता हूँ और फिर से डिक्रीज करा मैं और पीछे चला गया, स्टार्टिंग में पहुँच गया हूँ, फिर से डिक्रीज कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब वापस से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए एक वैल्यू हमें मिली है, I hope so कि यही वैल्यू है, ठीक है। अब इस वैल्यू को हमें कैसे पता लगाना है कि ये हमारी ओरिजिनल वैल्यू कि नहीं, पहली चीज़ तो आप लोग देखिए, जब मैं आगे जा रहा हूँ और इस एरिया में चला जाता हूँ तब ये वैल्यू यहाँ पे पूरी प्लस में आ रही है। प्लस में क्यों आ रही है आप लोग समझ पा रहे हैं ना, यहाँ हमारे Coordinates के ऊपर ध्यान दीजिए, मैथ के जो आपके पुराने मतलब याददाश्त है उस सबको या वापस लाइए। यहाँ पे हम लोग एक्स पे गए तो हम लोग प्लस Coordinates के ऊपर चल रहे हैं, वाई मतलब बैक जाएंगे तो माइनस Coordinates के ऊपर जाएंगे। तभी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, स्टार्टिंग में नाइन सेवन है और टू एट्टी सिक्स है, यहाँ पे ध्यान देने लायक आपका। यहाँ पे प्लस में इतना है, और अगर हम लोग इसको घुमा के पीछे वाई मतलब माइनस में लेके जाते हैं तो माइनस में भी आपका यही आएगा। मतलब कि अगर हम चाहें तो एक पल में यहाँ से उड़ के यहाँ पे जा सकते हैं। क्यों, कैसे जा सकते हैं, यहाँ पे ये जो माइनस की वैल्यू है अगर इसी को मैं यहाँ से चेंज कर दूं, पहले मैं गेम को थोड़ा इधर कर देता हूँ ताकि आप लोग, ओके मैं छोटा कर दे रहा हूँ और इस पार कर दे रहा हूँ इसको ताकि आप लोग अच्छे से इसको पूरा देख पाओ, ठीक है। जैसे ओके इसको थोड़ा अगली लग रहा है ये, हाँ ऐसा ठीक है। तो जैसे कि हम लोग यहाँ से अगर जैसे ही माइनस हटाते हैं तो I hope so कि ये प्लेयर यहाँ पे पहुंचेगा, जो मेरी नॉलेज और थ्योरी कहती है आपकी, क्योंकि हमने यहाँ से माइनस हटाया क्योंकि माइनस वैल्यू के ऊपर यहाँ पे रिलाई कर रहा था। तो ओके करते हैं और यहाँ से प्लेयर देखिए गायब हो गया है पूरा। प्लेयर कहाँ पे है, इस जगह पे आके खड़ा है। अगर हम लोग इसको यहाँ से करेंगे तो ये यहाँ पे आ गया, ठीक। तो इतना I think कि आप लोग समझ पा रहे होगे बिल्कुल अच्छे से, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो रही है और डिस्क्रिप्शन में इंस्टा आईडी है, जाके तुरंत मैसेज करो इसी वक्त जब आप लोग देख रहे हो, जरा सी कंफ्यूजन हो, ठीक है। और अगर हम लोग यहाँ से एक्टिव कर देते हैं, एक्टिव का मतलब क्या है, कि मान लीजिए जिस जगह मैं खड़ा हूँ, उस जगह का ये कोऑर्डिनेट है हमारे पास, ठीक है? जैसे ही हमने एक्टिव किया तो Cheat Engine क्या करेगा, हमें इस जगह से हटने नहीं देगा। मतलब कि अगर हम लोग जरा सा भी इधर जाएँगे तो तुरंत Cheat Engine इसी के ऊपर यहाँ पे जो जब खड़े थे जो Coordinates था वो Coordinates डाल देगा, तो हम लोग उठ के वापस से यहाँ आ जाएँगे। चलिए आइए इसको भी एक बार हम लोग ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पे मैं खड़ा हूँ और मैंने यहाँ से एक्टिव किया, अब मैं इसको हिलने की कोशिश कर रहा हूँ। देख सकते हैं आप लोग, मैं जानने की बार बार कोशिश कर रहा हूँ, पर Cheat Engine हमारे कोड को बार बार यहाँ पे पेस्ट कर रहा है, बोल रहा है नहीं तुम वही रहोगे, ठीक है। चाहे मैं लेफ्ट जाऊँ चाहे राइट, दोनों जगह पे वही सेम सिचुएशन होगी मेरे साथ। ये देखिए इधर भी इधर भी, पर हम लोगों ने अभी खाली अपना एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड किया है ना। अभी तो हमारे पास क्या है यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट भी तो हमें फाइंड करना है, खाली एक्स से काम नहीं चलेगा। आ, तो देखिए यहाँ पे जैसे हम लोग यहाँ इधर उधर जा रहे थे तो हमारी वैल्यू देखिए बढ़ रही थी और ये हमारी वैल्यू को वापस से डाल रहा है। लेकिन अगर मैं ऊपर जाने की कोशिश करूंगा तो ऐसी चीज़ें नहीं होंगी। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने जो बनाया है यहाँ एक्टिव का सेक्शन, ये तो एक्स कोऑर्डिनेट के लिए बनाया है ना, इतना तो आप लोग समझ ही पा रहे होंगे, बेसिक है। एक्स कोऑर्डिनेट के लिए बनाया तो वाई कोऑर्डिनेट से कोई भी मतलब नहीं है। तो इसको मैं यहाँ से एक्टिव से इनएक्टिव कर दे रहा हूँ। अब हम लोग अच्छे से मूव कर पाएंगे। तो हम लोग अब अपने वाई Coordinates को ढूंढेंगे और वाई Coordinates को पहले ढूंढने के बाद मैं आपको एक और तरीका बताऊंगा जिससे आप लोग इजीली वाई कोऑर्डिनेट ढूंढ पाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग अपने बेसिक के ऊपर चलते हैं। जैसे हम लोगों ने बेसिक में ढूंढा था अपने एक्स कोऑर्डिनेट को, फ्लोट वैल्यू है हमारी, अननोन इनिशियल वैल्यू रखते हैं हम लोग और फर्स्ट स्कैन कर देते हैं, ठीक है। अब हमारा यहाँ पे थ्योरी पार्ट क्या कहता है हमेशा कि y Coordinates जब ऊपर रहेगा, हम लोग ऊपर जाएंगे तो हम लोग कहाँ जाएंगे, प्लस में, और जब भी हम लोग नीचे जाएंगे तो हम लोग हमेशा माइनस में जाएंगे, ठीक। I hope so कि जहाँ पे मैं खड़ा हूँ वो यहाँ का शायद मेन पॉइंट हो सकता है, हमारा मेन होगा सेंटर हो सकता है। अगर इसके नीचे होगा तो माइनस चला जाऊंगा, इसके ऊपर होगा तो प्लस चला जाऊंगा, या फिर मुझे नहीं पता, हो सकता है कि ये जगह पे जहाँ खड़ा हूँ ये भी माइनस की वैल्यू हो। आइए हम लोग इसको फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ऊपर चला जाता हूं यहाँ से, ठीक है। यहाँ से मैं ऊपर आ गया। अब आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि मैं क्या सर्च करूंगा यहाँ से, इंक्रीज वैल्यू, क्योंकि हम लोग ऊपर गए हैं तो एक्स यहाँ पे वाई की जो कोऑर्डिनेट वैल्यू है वो थोड़ी बढ़ गई होगी, इंक्रीज कर देते हैं यहाँ से, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा और ऊपर जाने की कोशिश करेंगे और यहाँ पे हम लोग आ गए हैं। फिर से हम लोग करेंगे इंक्रीज वैल्यू, फिर से हम लोग अब कोशिश करेंगे और ऊपर जाने की। ओके, ये गेम भाई मतलब बहुत सिंपल सा है, बहुत इजी सा है, पर यहाँ पे मुझे कई बार प्रॉब्लम्स हो रही हैं। पर एक बार जब हम लोगों ने Coordinates को समझ लिया तो हमें आराम से कहीं पे भी जाने की क्षमता आ जाएगी, ठीक है। इंक्रीज वैल्यू वापस से करते हैं और फिर से हम लोग ऊपर चलेंगे, फिर से करेंगे इंक्रीज वैल्यू।
और फिर से ऊपर चलेंगे हम लोग, फिर से करेंगे इंक्रीज वैल्यू और अब की बार हम लोग नीचे उतरेंगे थोड़ा सा और हम लोग करेंगे क्या? डिक्रीज वैल्यू और यहाँ से नेक्स्ट स्कैन कर देंगे और हम लोग फिर से नीचे उतरेंगे यहाँ पे और यहाँ पे फिर से क्या करेंगे? डिक्रीज वैल्यू और हमारे पास एक वैल्यू आ गई है आई होप सो कि ये वही वैल्यू है, ठीक है? यहाँ पे देखिए फ्लोटिंग पॉइंट में कुछ और नंबर आ रहा है, लेकिन दोनों का एड्रेस क्यों सेम है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा। तो मैं अगर नीचे उतर जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए दोनों ही चीज़ सेम आ रही हैं। इसको अगर मैं यहाँ से कट कर दूँ तो मैं ऊपर, ओके ये शायद मैंने Coordinates की वैल्यू फाइंड कर दी क्या अंदाजे में? ये कैसे हो गया यार? चलिए कोई नहीं, आप लोग ट्राई करिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या होता है, कई बार मिस्टेक्स होती हैं, बिल्कुल होगी मिस्टेक्स। अब क्या होगा कि मैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इस एक्सेस में ऐसे मूव कर रहा था ना, इस एक्सेस में ऐसे, और ये एक्स की जो वैल्यू है वो भी तो ऐसे ही बढ़ रही है, क्योंकि पहले हम लोग एक्स में यहाँ थे, फिर हम लोग यहाँ पहुँचे हैं, फिर हम लोग यहाँ, यहाँ और यहाँ। तो आई हो मुझे मतलब लग रहा है कि Cheat Engine ने हमारी एक्स कोऑर्डिनेट को समझ के एक्स कोऑर्डिनेट को फाइंड कर दिया है। पर आप लोग क्या करोगे, आप लोग इसी बेसिक तरीके से पहले वाई कोऑर्डिनेट को फाइंड करोगे, उसके बाद जो मैं तरीका बता रहा हूँ ये तरीके को आप लोग अपने आप से समझ लोगे, क्योंकि जो आपको बेसिक तरीका है वो आपका कॉन्सेप्ट है, और जो ये चीज़ मैं बता रहा हूँ ये आपके लिए समझिए ट्रिक की तरह काम करेगी, ठीक है। जब भी हमें एक्स वैल्यू पता चल जाए तो हमें वाई वैल्यू अगर पता करनी है तो राइट क्लिक करिए, और हम लोग जानते हैं सारा काम ब्राउज दिस मेमोरी रीजन से हो रहा है हमारा। तो यहाँ पे अगर हम लोग चले जाएंगे और यहाँ पे देखिए इतनी सारी बाइट्स हैं, सारा खेल इसी जगह पे हो रहा है। मैंने इस जगह को पहले भी आपसे इंट्रोड्यूस कराया है तो कोई नई चीज़ नहीं होगी आपके लिए। मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर ले रहा हूँ, अभी सब हेक्सा डेसिमल फॉर्म में है, पर हमारी ये जो वैल्यूज़ है ना, ये Coordinates हैं, ये हमारी फ्लोटिंग फॉर्म में है। तो डिस्प्ले टाइप में जाके हम लोग क्या लगा देंगे यहाँ से, फ्लोट। अब हम लोग सब फ्लोटिंग फॉर्म में है। तो अब मैं यहाँ पे चेक करूंगा कि जब मैं इसको ऊपर नीचे करता हूँ तो यहाँ कौन से नंबर बदलते हैं, आगे पीछे करता हूँ तो कौन से नंबर बदलते हैं, ठीक है। तो मैंने इसको इधर किया तो यहाँ पे देखिए हमारा ये नंबर बदल रहा है और ये है हमारा एक्स का कोऑर्डिनेट। देखिए जैसे जैसे मैं आगे कर रहा हूँ नंबर चेंज हो रहे हैं, तो ये मेरा एक्स का कोऑर्डिनेट हो गया है। अब मैं देखूंगा कि जब मैं ऊपर जाता हूं तो मेरे कौन से नंबर बदलते हैं। मैंने ये ऊपर दबाया और ये देखिए तुरंत हमें वाई का कोऑर्डिनेट मिला। नीचे जा रहा हूं मैं तो ये घट रहा है, मतलब बढ़ रहा है। तो इसको हम लोग रख लेंगे, राइट क्लिक करेंगे, add this address to list. ये करने से हमारा एड्रेस अपनी इस जगह पे आ जाएगा। तो यहाँ पे एड्रेस हमारा ये सही है, ओके किया और इसको बंद करते हैं। तो देख पा रहे होंगे कितनी इजी तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे फाइंड कर लिया है। तो अभी मैं थोड़ा सा इसकी वैल्यूज़ के ऊपर और अच्छे से ध्यान दिला दे रहा हूँ आपको, ओके।
तो जैसे कि हमने बताया था अपना, इस जगह पे हमारा वाई एक्सेस है, मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए, क्योंकि वाई हमारा क्या है कि प्लस में है मतलब कि हमारा अभी माइनस में नहीं है। माइनस में कब होता है हमारा वाई? जब हमारा वाई नीचे होता है। यानी कि अगर मैं इस गेम में इसको उठा के बिल्कुल ही नीचे गायब कर दूं तो हमारा वाई एक्सेस नीचे आ जाएगा, ठीक। आ, इतना आप लोग समझ गए। ये कोऑर्डिनेट वाला आप लोग गूगल पे खोल लीजिएगा इमेज और उसके बाद इस इमेज को देख देख के समझ समझ के करिएगा। ये नहीं कि मेरी वीडियो से कोई भी नहीं कॉपी करेगा। मैं आपको बिल्कुल वार्न कर रहा हूँ, कोई भी बंदा मेरी वीडियो देख के कॉपी नहीं करेगा कि जैसा ऐसा मैं कर रहा हूँ वैसा वैसा करो। एक बार पूरी वीडियो देखो, समझो, फिर खुद से बैठ के करो, तभी सीख पाओगे, वरना नहीं होगा तुमसे। मैं तुमको पहले बोल रहा हूँ, रट्टा नहीं चलता है किसी भी चीज़ में, रट्टा कभी नहीं मारना है, ठीक। तो यहाँ पे जैसे हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, आई होप कि यहाँ पे मैं एक अपना अंदाजा अजम्पशन लगा रहा हूँ, आप लोग भी ऐसे अजम्पशन लगा सकते हैं अपने, ठीक है। कि अजम्पशन में क्या लगा रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए ये प्लस में है और ये प्लस में अगर ये यही जगह माइनस में होती पूरी पूरी तो हमें क्या मिल जाता, ठीक है। जीरो के अगर आगे मैं यहाँ पे माइनस लगा देता हूँ, ठीक, और इसको मैं पहले वैल्यू कॉपी कर ले रहा हूँ। आई होप कोई प्रॉब्लम हो जाए तो मैं इसको वापस से पेस्ट कर दूँ। वैसे कोई खास नहीं है, माइनस ही लगा रहे हैं हम लोग। और माइनस लगाया तो ये देखिए यहाँ से गायब होके ये ऊपर आ गया, मतलब कि जगह यही रही पर हम लोग ऊपर पहुंच गए। समझ पाए आप लोग? बिल्कुल, मतलब जरा सा भी आपके माइंड में कुछ गया क्या हुआ? आ, नहीं गया होगा तो एक, एक बार और हम लोग देखेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे हैं हम लोग, अभी हम लोगों की प्लस वैल्यू है। जैसे कि मैंने x में आपको समझाया था कि अगर मैं इस जगह पे हूँ तो यहाँ पे देखिए 286 लास्ट में है, और यही सिमिलर चीज़ अगर मैं लास्ट में जाके इस जगह पे कर दूंगा तो यहाँ पे भी क्या होगा, हमारा 286 ही रहेगा, बट अब की बार ये प्लस में होगा, ठीक। और अभी तो ये फिलहाल माइनस में है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ गए तो फिलहाल माइनस में है। तो अब हम लोग इसी चीज़ को करेंगे यहाँ से करने की कोशिश। जैसे कि मैं फिर से बता रहा हूँ, इस जगह को अगर मैं माइनस कर देता हूँ, ठीक है, इस एड्रेस के ऊपर मैं गया और इसको मैंने यहाँ पे टैप किया और यहाँ से माइनस किया और हम लोग कहाँ पहुँचेंगे, ऊपर। तो ये जो लॉजिक है आप लोग अपने माइंड से दूसरे गेम्स में भी अप्लाई कर सकते हो जहाँ आपको लगे। पर मैं आप लोगों से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले अपनी Cheat Engine की प्रैक्टिस के लिए हमेशा पुराने गेम्स के ऊपर ट्राई करें, उन पे कर करके कर करके अपना हाथ साफ करें, हर एक चीज़ के बारे में पता कर लें कि कैसे काम चल रहा है। फिर आप अब कोई मॉडर्न गेम के ऊपर धीरे धीरे बढ़े। पहले जैसे कि 2000 में कोई गेम आया, हम लोग उस पर कर रहे हैं, अब हम लोगों को पता चल गया हाँ हमारी कैपेबिलिटी बढ़ी है, तो हम लोग क्या करेंगे 2002, 2005, फिर 2006, 7, 8, 9, 10 ऐसे बढ़ते जाएंगे आगे तक।
और आगे जैसे जैसे इंसान बढ़ता है तो उसको नॉलेज भी बढ़ती जाती है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? और बाकी तो मैं हूँ ही हमेशा आप लोगों की हेल्प के लिए, नाइन टू फाइव मैसेज करिएगा, कोई कॉल नहीं, वैसे नंबर तो मैंने दे भी नहीं रखा है, ठीक है? अब क्या करेंगे हम लोग अपने इसी दुश्मन को भाई आज मात देनी है मुझे। मैंने कल इसको किया था, बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, करने में हालत ख़राब हो गई थी यार मेरी, मतलब एक टाइप से ऐसा कोई बहुत बड़ा हवा नहीं है, कई लोगों से एक बार में हो गया होगा, तो मैं आज एक बार पहले मैनुअली कर रहा हूँ, बाकी ब्रह्मास्त्र, ब्रह्मास्त्र सॉरी ब्रह्मास्त्र तो मेरे पास रखा ही हुआ है, ठीक है। प्रोनाउंशिएट में थोड़ी दिक्कत थी, कोई दिक्कत नहीं मेरे को। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और क्या बात है, ओके यार ऐसा नहीं होना चाहिए यार, ऐसा नहीं यार, ये क्या चूतिया है, मतलब कि मैं कल कर रहा था, मैं तब परेशान हो गया और ये हुआ नहीं ये गेम, और आज मैं कर रहा हूँ तो तुरंत हो गया, ये बहुत गलत चीज़ है। फिर भी हम लोग ट्राई करने के लिए अजम्पशन करेंगे, अब हम लोग अजम्पशंस करेंगे कि मान लीजिए मैं यहाँ हूँ खड़ा, ठीक, अब मुझे इस जगह पे जाना है, तो कितने लोग ऐसे हैं जो मेरे करने से पहले वीडियो को पॉज करने वाले हैं और खुद करेंगे। चलिए आई होप कि आप लोग करने जा रहे हो, ठीक। तो हम लोग जानते हैं कि हम लोगों ने वाई Coordinates तो फाइंड कर लिया है, तो इसको मैं यहाँ पे पहले नाम चेंज कर दूं यार, एक्स एंड वाई हमारा, ठीक है। हम लोगों ने वाई Coordinates तो फाइंड ही कर लिया है, अब हम लोगों को खाली क्या करना है, इसके ऊपर माइनस लगा देना है, और ये मैंने माइनस लगाया, हम लोग ऊपर पहुंच गए हैं और बिल्कुल इजी पीजी लेमन स्क्वीजी हम लोग ऊपर से यहाँ पे आ गए हैं। कितना मज़ा आ रहा है ना, बहुत ही आराम से, छोटा मोटा, मतलब आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि गेम में क्या मज़े ले रहे हो आप लोग, गेम की तो बिल्कुल फाड़ के रख दिया आपने, कुछ भी अपना मन का करे जा रहे हो गेम के अंदर, ठीक है। ऐसा बिल्कुल सही बात है ये। अब मैं इधर खड़ा हो जा रहा हूँ क्योंकि मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि माइनस करूँगा तो मैं यहाँ से गिरने वाला हूँ, ठीक यहाँ पे हमारा वाई कोऑर्डिनेट ये है, तो माइनस करूँगा तो मुझे इसके ऊपर जाना है मेन, तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, माइनस करूँगा। ओके ये बार बार क्या खुल रहा है मेरे से, ओके यहाँ से मैं माइनस कर दे रहा हूँ, यहाँ पे माइनस लगाया और हम लोग क्या कर रहे हैं, ओके बूम, वाकई में हम लोग कमाल के हैं, आप लोग कमाल के हो अगर आप लोग अच्छे से सीख रहे हो, मुझे मेरी तारीफ कर सकते हो थोड़ी बहुत, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो हम लोगों ने आखिरकार Coordinates फाइंड कर लिए अपने, मज़ा आया करके, काफ़ी मज़ा आया। अब मैं अगली वीडियो में आप लोगों को कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें बताऊंगा, तो मुझे आप लोगों का अभी सपोर्ट चाहिए। आप लोग क्या करो कि वीडियोस को शेयर करो, जो और आपके दोस्त हैं उन तक फैलाओ और उनको बताओ कि Cheat Engine के ऐसे ट्यूटोरियल्स हैं जो आपको सिखा सकते हैं अच्छे से, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, मेरी वीडियो को देखने के बाद आपको काफ़ी नॉलेज मिली होगी। और अगर आप में से कोई भी नया है यार, कोई भी नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेसिक Cheat Engine आपको नहीं आता, सीधे Coordinates देख रहे हो तो आई बटन पे चले जाओ, वहाँ पे बेसिक्स पहले पढ़ लो, फिर आओ यहाँ पे। तो लास्ट में बस यही कहूँगा, मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अपनी अगली कमाल की वीडियो में।